एलो गास कैसे हैं आप लोग स्वागत थे आप लोगों का फिर से मेरे एक नहे वीडियो में हाज मैं आप लोगों का बताऊंगा गास की रेद्मी Note 8 Pro फोन में आप लोग स्टोरे श्पेस रनिंग आउट प्रोबलेम को कैसे सॉल्प कर सकते हो अगर आपके पास रेद्मी Note 8 Pro लोग फोन है और उसमें जो है आप लोगों का बार-बार नोटिफिकेशन आ रहे हैं स्टोरे स्पेस रनिंग आउट तो आज की वीडियो में बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो बसान आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गई वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो इस प्रोब्लेम को सॉल्व करने के लिए आप लोगों को सबसे पहले क्या करना है अपने स्टोरेश को थोरा खाली कर लेना है स्टोरेश को खाली करने के लिए आप आप सारे वीडियो सिंख्र नहीं इसका मतलब क्या है मतलब आप लोग डिलेट कर रहा हूँ आपके ट्रस्त में जामा रहा है ठीड़ गाले इता हॉप्ष्टन होगहां कहा होता है गैस यहापर gallery में आप लोगो albums में जाना है देख सकते हैं मैंने अभी एक photos डिलेट किया था तो यहापर trust bean में click कर देंगे तो यहापर वो photos देखने को मिल जाएगा ठीक है जब तक आप लोग trust bean से वो सब clear नहीं करते हो तब तक जो है आप लोगों का storage space running out problem नहीं solve होगा तो आप लोगों trust में से इन सब को clear कर देना है जितने भी आप लोगों को यहापर देखने को मिलेगा डिलेट किये हुए photos बगरा को उन सब को यहापर से clear कर देना है तब ही जो है आप लोगों का storage space running out problem में आपर solve हो जाएगा ठीक है उसके बात आप लोग क्या कर सकते गाई उसके बात अगर आपके फोन में बहुत सारे application है जैसे कि games या बहुत सारे videos applications बहुत सारे आप लोगों ने जो आप लोग यूज नहीं करते हो उन सब को डाउनलोड करके रखे तो उन सब को जो है आप लोग अनिस्टल कर सकते हैं अनिस्टल करने से भी आप लोगों का storage space running problem में आपर solve हो जाएगा तो याइगास आप लोगों को जो जो आप application यूज नहीं करते हो उनको अनिस्टल करना है तो जिस भी application को आप लोगों का अनिस्टल करना है कर देंगे तो एसे अनिस्टल करने सी भी आप लोगोगा स्टोरे स्पेस रणिगा पिरॉपर सोलप हो जाएगा उस एक option देखने को मिलेगा गाइस डाउनलोड का ठीक है तो इस डाउनलोड पर क्लिक कर देना है अगर आपके अपने गलती से भी यूटूब से जो है वीडियोस या मूवीज वेगर आपको डाउनलोड किया था तो भी जो है आप लोगों को storage space running out problem देखने को मिल जाएगा तो आप लोगों क्या करना है गाइस अगर आप लोगोंने गलती से भी डाउनलोड किया है तो यहाँ पर शो हो जाएगा उन सबको जो है आप लोगों को यहाँ पर से डिलेट कर देना है तबी जो है आप लोगों का storage space running out problem solve हो जाएगा तो कभी कभी automatic भी डाउनलोड हो जाते है गाइस यहाँ पर से यूटूब में से तो यहाँ पर शो हो जाएंगे डाउनलोड के option पे तो उन सबको डिलेट कर दिजिए आप लोगों का storage space running out problem solve हो जाएगा उसके बाद आप लोगों क्या कर सकते है गाइस उसके बाद जो है आ ऑपेन कर लेना है ऑपेन करने के बाद देख सकते cleaner का option एक cleaner पे क्लिक कर दीजिए और यह आपन नीचे जो है clean up का option थोड़ा बात आजाएगा देख सकते आ गया है तो इस clean up पे क्लिक कर दीजिए और आपका जो भी केची फाइल बगर है वह यहाँ पर से clean हो जाएगा उसक बाद एक last setting हैगा इसमें इसको बता दे तो आप लोगों को बहुत ही जरूरे setting से यह करने से आप लोगों storage space running और problem 100% solve हो जाएगा इसको करने के लिए आप लोगों settings में जाना है settings में जाने के बाद यह आपन नीचे scroll down कर लेना है नीचे एक option होगा इस apps का देख सकते है इस उसके बाद एक option है manage apps का इस पर क्लिक कर दीजिए और यहां पर आपके phone में जितने भी application होंगे सब शो हो जाएंगे तो जिस भी application को आप लोग यूज कर रहे हो जैसे कि Instagram हो गया Chrome हो गया Google हो गया YouTube हो गया उसके बाद Facebook हो गया फिरी firepub gene सब को आप लोग यूज कर रहे हो तो बहुत दिन यूज करने के बाद वहाँ पर बहुत सारे जो है डाटा या वहाँ पर जमा हो जाते है ठीक है तो यहाँ पर storage भी वह बहुत सारे ले लेते जैसी कि अगर आपका Instagram का application 100 MB का है तो वह चलाते चलाते यूज करते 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 कभी-कभी 1GB तक भी हो जाता है ठी simply यहाँ पर देख भी सकते दिखा रही 11 MB, 42 MB, 28 MB, 89 MB ठीक है तो आप लोगों किया करने है बहुत अगर MB हो गया है तो इस पर क्लिक कर दीजिए क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक clear data का option है ठीक है तो clear data पर क्लिक कर दीजिए clear all data पर क्लिक कर दीजिए और रोके पर क्लिक कर ऐसे करने से आप लोगों का जो है बहुत सारा storage आपर खाली आप लोग कर सकते है आप लोगों किसी किसी application में अगर दिख रहे बहुत MB इसने ले लिया है तो उसको आपर से clear all data कर दो आपका जो storage space running problem में वो solve हो जाएगा तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Redmi Note 8 Pro phone में storage space running out problem को solve कर सकते हो तो कैसा लगा आप लोगों कोई वीडियो अगर वीडियो पसान आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी subscribe ज़रूर से कर लिजिए मिलते हैं कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई